मुरैना में शराब माफियाओं की दुस्साहस का मामला सामने आया है। भरी पंचायत के सामने पंचों से शराब माफिया कह रहा है कि वह अवैध शराब के धंधे को बंद नहीं करेगा। मामला लालौर खुर्द गांव में सोमवार सुबह का है। इस घटना से नाराज होकर सरपंच और पंच जिला कलेक्ट्रेट पहुंचे, प्रशासनिक अधिकारियों से शिकायत की। शराब माफिया द्वारा जिस समय पंचायत के सामने शराब का धंधा बंद न करने की बात कही जा रही थी, उसी समय उसका वीडियो वहां मौजूद एक व्यक्ति ने बना लिया। नरेंद्र जाटव पुत्र फूल सिंह जाटव लालौर खुर्द गांव में अवैध शराब बेचने का काम करता है। उसकी बेची शराब पीने से गांव के लोग आपस में आए दिन लड़ते झगड़ते हैं। इस पर सोमवार की सुबह गांव के लोगों ने पंचायत जोड़ी तथा उसे नरेंद्र जाटव को बुलाकर कहा कि वह अपने अवैध शराब के धंधे को बंद कर दे, लेकिन पंचों की बात सुनकर उसने साफ इनकार करते हुए कहा कि उसकी दुकान तो 2 नंबर की है, वह तो रोड के ग्राहकों से चलती है। इस पर गांव वाले बोले कि गांव के लोग भी तो उसी से शराब खरीदते हैं। इस पर उसका तर्क था कि कलारी से भी पीते थे तो क्या झगड़ते नहीं थे। उसने पंचों के मुंह पर साफ कह दिया कि वह अपनी अवैध शराब की दुकान बंद नहीं करेगा। इस पर पंचों ने उससे कहा कि वे उसके खिलाफ जिला व पुलिस प्रशासन को शिकायत करेंगे, लेकिन वह नहीं डरा और अपनी बात कहकर वहां से चला गया। इसके बाद सभी लोग एकत्रित होकर न्यू कलेक्ट्रेट पहुंचे तथा प्रशासनिक अधिकारियों को इस बात की शिकायत की। लालौर खुर्द के वार्ड 3 के पार्षद रामदीन जाटव ने बताया कि इस मामले में शराब माफिया व पुलिस की मिलीभगत चल रही है। अगर पुलिस चाहे तो शराब के इस अवैध धंधे को बंद कर सकती है। बता दें कि इसी मुरैना में जहरीली शराब पीने से 15 लोगों की मौत हो चुकी है। इस बात को 2 वर्ष बीतने को है। इस घटना के बाद से जिले में अवैध शराब की खरीद फरोख्त पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई थी, लेकिन उसके बावजूद अवैध शराब का कारोबार बंद नहीं हो पा रहा है।
8 साल से पहले भी चली तब गंद नहीं है रो, 1 साल थी
वो तो बका चोरी बेच रही, तू कलारी खोल रहा हूँ।
तो मेरी कलारी ना, मेरी तो बका चल रही है तो मेरी तो रोड से ग्राहकी है।
ना।
चलो ठीक है,
तेरी रोड ते न रुके करे, तेरी रोड ते तो हाथ काम नहीं है।
काम नहीं है तो रोड से ग्राहकी चल रही है।
पूरा पंच कह रहा दारू बंद कर दे, तू क्या कह रहा हो?
तो फिर शिकायत करेंगे तेरे नाम पर, फिर तो वो दिक्कत नहीं हो, ठीक है ना।